कागत लिखे सोकागदी, को व्यहायरी जीव आतम दृष्टी कहां लिखे, जित देखो तित पीव अर्थ कागज में लिखा शास्त्रों की बात महस्दस्तावेज है, वह जीव का व्यवहारिक अनुभव नहीं है, आतम दृष्टी से प्राप्ट व्यक्तिगत अनुभव कहीं लिखा नहीं रहता है, हम तो जहो भी देखते हैं अपने प्यारे परमात्मा को ही पाते हैं कहा सिखापना देथ हो, समुझी देख मन माही सबई हर्फ है द्वात्मा, द्वात्ना हर्फन माही, अर्थ मैं कितनी शिक्षा देता रहूं, त्वयम अपने मन में समझों, सभी अक्षर दावात में है पर दावात अक्षर में नहीं है, ये संसार परमात्मा में स्थित है पर परमात्मा इस स्रिष्टी से भी बाहर तक असीम है। ज्यान भक्ती वेराग्य सुख पीव ब्रहम लोधाय आतम अनुभव सेज सुख तहन ना दू जा जाए। अर्थ ज्यान, भक्ती, वेराग्य का सुख जल्दी से तेज गती से भगवान तक पहुए चाता है। पर आतमा नुभो आतमा और परमात्मा का मेल कराता है। जहाँ अन्य कोई प्रवेश नहीं कर सकता है। जाको अनुभव ग्यान साद असाद ना देखिए, क्यों करी करून बखान। अर्थ जिसे अनुभव का ग्यान है उसके लक्षनों के बारे में क्या कहा जाए। अर्थियदी परमात्मा अलग-अलग हों तो कुछ कहो जाए यही तो सभी जगड़ों की जड़ है दो अंधों के नाच में कौन अंधा किस अंज अंधे पर मुगधिया प्रसन होगा नर्नारी के सूख को खासी नहीं पहिचांतियों ग्यानी के सूख को अग्यानी नहीं जान अर्थ्स्त्री पुरुष के मिलन के सुख को नपुनसक नहीं समझ सकता है इसी तरह ग्यानी का सुख एक मूर्ख अग्यानी नहीं जान सकता है निर्जानी सो कहिए का, कहत कबीर लजाय अंदे आगे नाचते, कला अकार्थ जाए अर्थ अग्यानी ना समझ से क्या कहा जाए कबीर को कहते लाज लग रही है अंदे के सामने नाच, दिखाने से उसकी कला भी व्यर्थ हो जाती है अग्यानी के समक्ष आत्मा पर्मात्मा की बात करना वियर्थ है ज्यानी युक्ती सुनाईया को सुनी करे विचार सूर्दास की स्ट्री का पर करे सिंगार अर्थ एक ज्यानी व्यक्ती जो परामर्ष तरीका बतावें उस पर सुनकर विचार करना चाहिए परंतु एक अंदे व्यक्ति की पतनी किसके लिए सजधज श्रिंगार करेगी पूज सरी की बात हैं, कहो सरी की नही जेते ग्यानी देखिए, तेते संसे माही अर्थ पर्मान्त्मा की बाते समझने की चीज है, ये कहने के लायक नहीं है जितने बुद्धिमान ग्यानी है वे सभी अत्यंत भ्रह्म में है लिखा लिखी की है ना ही, देखा देखी बात दुलहा दुलहिन मिली गए, फीकी परी बारात अर्थ परमात्मा के अनुभव की बातें लिखने से नहीं चलेगा ये देखने और अनुभव करने की बात है, जब दुलहा और दुलहिन मिल गए तो बारात में कोई आकर्शन नहीं रह जाता है पीतर तो भेदा नहीं, बाहर कथई अनेक जो पाई भीतर लखी पर है, भीतर बाहर एक अर्थ रिदय में परमात्मा एक है लेकिन बाहर लोग अनेक कहते है, यदी रिदय के अंदर परमात्मा का दर्शन को जाए तो वे बाहर भीतर सब जगह एक ही हो जाते है अर्थ एक धनी निर्धन और निर्धन धनी हो सकता है परंतु परमात्मा का निवास होने पर वल कभी पूर्ण भरा या खाली नहीं रहता अर्थ ग्यानी हमेशा निर्भय रहता है कारण उसके मन में प्रभू के लिए कोई शनका नहीं होता लेकिन यदि वह इंद्रियों के वश में पढ़कर बिशे भोग में पढ़ जाता है तो उसे निश्चे ही नरग भोगना पढ़ता है आतम अनुभव जब भयो तब नहीं हर्ष विशाद चित्रा दीप सम्हबई रहे तजी करी बाद विवाद अर्थ जब हृदय में परमात्मा की अनुभूती होती है तो सारे सुक दुख का भेद मिट जाता है वह किसी चित्र के दीपक की लौग की तरह स्थिर हो जाती है और उसके सारे मतांतर समाप्त हो जाते है आतम अनुभव सुक की जो कोई पुछे बात कई जो कोई जानई कोई अपनों की गात अर्थ परमात्मा के संबंध में आतमा के अनुभव को किसी के पूछने पर बतलाना संभव नहीं है ये तो स्वयम के प्रयतन, ध्यान, साधना और पुन्य कर्मों के द्वारा ही जाना जा सकता है अंदे मिली हाती चुवा अपने अपने ग्यान अपनी अपनी सब कहे किसको दीज़े कान अर्थ अनेक अंधों ने हाथी को छू कर देखा और अपने अपने अनुभव का बखान किया सब अपनी अपनी बाते कहने लगें अब किसकी बात का विश्वास किया जाए ज्यानी मूल गवाईयो आप भये करता ताते संसारी भला, सदा रहत दरता अर्थ किताबी ज्यान वाला व्यक्ति परमात्मा के मूल स्वरूप को नहीं जान पाता है वह ज्यान के दम्ध में स्वयम को ही करता भगवान समझने लगता है उससे तो एक सांसारिक व्यक्ति अच्छा है जो कम से कम भगवान से दरता तो है वचन वेद अनुभव युगती आनंद की परचाही बोध रूप पुरुश अखंडित कहबई में कुछ ना ही अर्थ वेदों के वचन अनुभव युप्तियो आदी परमात्मा के प्राप्ती के आनंद की परचाही मात है क्याप स्वरूप एकात्म आदी पुरुष परमात्मा के बारे में मैं कुछ भी नहीं बताने के लायक हूँ ग्यानी बुलई ग्यान कथी निकट रहा निज रूप बाहिर खोज़ए बापुरे बीतर वस्तु अनूप अर्थ तथा कथित ग्यानी अपना ग्यान बगारता है जबकि प्रभू अपने स्वरूप में उसके अत्यंत निकट ही रहते है वह प्रभू को बाहर खोज़ता है जबकि वह अनुपम आकरशक प्रभू हृदय के विराजमान है अंधों का हाथी सही हाथ टटोल टटोल आँखों से नहीं देखिया ताते विन विन बोल अर्थ वस्तुत यह अंधों का हाथी है जो अंदेरे में अपने हाथों से टटोल कर उसे देख रहा है वह अपने आएकों से उसे नहीं देख रहा है और उसके बारे में अलग-अलग बातें कह रहा है अग्यानी लोग ईश्वर का संपूर्ण वर्नन करने में सजम नहीं है